हेलो, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सभी लोग स्वस्थ होंगे, अपनी पढ़ाई अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। चलिए सबसे पहले वही खूबसूरत एक अंदाज में सुनाते हैं आप लोगों को कुछ। जितना दिया सरकार ने उतनी मेरी औकात नहीं, यह तो कर्म है मेरे दाता का, वरना मुझ में इतनी औकात नहीं। जितना दिया सरकार ने उतनी मेरी औकात नहीं, ये तो कर्म है मेरे दाता का, वरना मुझ में इतनी औकात नहीं। एक बात ध्यान रखना, जितना भी आपको सरकार, सरकार का मतलब यहाँ पर आप अपनी सरकार से न तुलना करने लगना, जो हम बोल रहे हैं सरकार का मतलब ऊपर वाला भगवान गॉड, जिसे आप जिस भी नाम से आप पुकारते हो, जितना दिया है भगवान ने आपको उतना ही आपकी औकात नहीं है, चाहे मेरी हो चाहे कोई भी हो। अगर जो भी तो कर्म है आपको तो दाता का, जिसमें मुझ में इतनी औकात नहीं है, जो भी कुछ है सब उन्हीं का दिया हुआ है। आगे आइए शुरू करते हैं। आप लोगों के लिए हमने कुछ कहा था कि हम आप लोगों के लिए क्या ला रहे हैं। आप लोगों के लिए हम ला रहे हैं प्रैक्टिस बैच। आप लोगों, आप लोगों की कमेंट भी थी, कल हमने आप लोगों को शॉर्ट वीडियो से बताया भी था कि हम शुरू करेंगे एक प्रैक्टिस बैच। उस प्रैक्टिस बैच का नाम है, क्या रखा है हमने नाम, देखिए हमने नाम रखा है MASTER PRACTICE SERIES। MASTER PRACTICE SERIES हमने इसका नाम रखा है। आप लोगों को हमने STENO के लिए बोला है, STENO के हम पेपर कराएँगे। कल STENO का अल्टरनेट में बोला था कि एक दिन आपका STENO का पेपर आएगा तो एक दिन प्रैक्टिस सेट आएगा। जैसे ही STENO के 5 पेपर होंगे उसके बाद किसी दूसरे टॉपिक का हम पेपर उठाने सॉल्व कराने लगेंगे, चाहे CGL, CGL का भी करा सकते हैं, सारे पेपर कराएँगे। दो, दो हज़ार बीस में आए हैं, 19 में आएँगे, इस तरीके से एक दिन पेपर चलेगा, एक दिन प्रैक्टिस चलेगी। इसमें आपको सेलेक्ट, खुद सेलेक्ट किए हैं इंग्लिश के क्वेश्चंस हैं जो बहुत अच्छे हैं, किस चीज़ के लिए, किसके लिए इंपॉर्टेंट, आप चाहे एसएससी का एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप बैंक का एग्जाम दे रहे हो, चाहे CDS का दे रहे हो, चाहे NDA का दे रहे हो, चाहे डी ट्रिपल एस बी का दे रहे हो, और चाहे AIRFORCE दे रहे हो, चाहे NAVY दे रहे हो, चाहे कोई भी और एग्जाम दे रहे हो, जो भी एग्जाम दे हर किसी के लिए यूजफुल है। आज इसका LECTURE 01 है, किसके द्वारा बताया जा रहा है, सारी चीजें एक्सप्लेनेशन वाई Abhay Somvanshi। रोज रात 8 बजे आपके अपने चैनल ASEC_ENGLISH पर लेक्चर प्रोवाइड होता है। जिस तरीके से आप लोगों ने बहुत ज़्यादा हेल्प की है, बहुत ज़्यादा आप लोगों का, आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया है ASEC FOUNDATION_BATCH में, उसके लिए हम तहे दिल से आप लोगों का शुक्रगुजार हैं। देखिए आप लोगों के लिए हमने बहुत अच्छी एक सीरीज चालू है। MASTER PRACTICE SERIES का ये मतलब है कि इसमें वो क्वेश्चंस हो जाएँगे जिस तरीके से मास्टर लोग सोचने, सोचने पर मजबूर करते हैं आप लोगों को, तो आप सोचने पर मजबूर हो कि आखिर इसमें क्या एरर हो। देखने में क्वेश्चन तो छोटे होंगे पर उनके देखना क्या क्या उनमें चीज़ें हो सकती हैं। आशा करते हैं कि ये सीरीज आप लोगों को बहुत पसंद आएगी, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस होंगे। ऐसा नहीं कि 5-7 करा दें क्वेश्चन, नहीं, मिनिमम 25 से क्वेश्चन नीचे कभी नहीं होंगे। इसके बाद मैक्सिमम कितने भी हो सकते हैं, हमने मिनिमम की बात की है कि याद करना कि मिनिमम कितने क्वेश्चंस होंगे, मिनिमम में 25 से नीचे कभी भी कोई क्वेश्चंस नहीं होंगे। आइए शुरू करते हैं। देखिए क्या है, आपका अपना चैनल है। कौन सा आपका अपना चैनल है? Subscribe my YouTube channel ASEC_ENGLISH। ये आप सभी का अपना चैनल है। आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया है यहाँ तक पहुँचाने के लिए।
आप लोग के सपोर्ट से हम बगैर सपोर्ट कुछ नहीं कर सकते हैं, ये सब आप लोगों का ही सपोर्ट है। क्या ज्वाइन करना है आपको? ASEC_ENGLISH का फेसबुक पे पेज ज्वाइन कर सकते हैं, ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम कर सकते हैं और Telegram channel ज्वाइन करना आप लोगों की प्राथमिकता है। इसे हम बार-बार कहते हैं, इसको ज्वाइन करना आप लोगों की प्राथमिकता है। देखिए आगे क्या कोट्स लिखी है, लिखा है कि Strength is life, Weakness is death. यहाँ पर लिखा है you can't blame gravity for falling in love with English, it's by Abhay Somvanshi. आशा करते हैं ये वाले पॉइंट आप लोग बार-बार पढ़ते होंगे, जरूर देखते होंगे कॉपी में। जब भी आपको निराशाजनक लगे तो आप लोग इन पॉइंट्स को पढ़िए और उसमें देखिए, खोजिए क्या चीज़ आप लोगों के लिए काम की मिल रही है। खूबसूरत अंदाज में बचा, बताते हैं आप लोगों को, आपके सामने देखिए आ रहा होगा एक बहुत ही खूबसूरत सा क्वेश्चन जिसे देखकर आपका दिल गदगद हो जाएगा, लेकिन शायद आप उसमें गलती कर सकते हैं। कहां पर गलती कर सकते हैं, देखिए अब क्वेश्चंस आप लोगों के सामने आ चुका है। देखिए बताइए आंसर इसका क्या होगा। देखिए बच्चों यहां पर लिखा है कि they agreed to repair the damage freely of charge. या तो क्वेश्चन में ए पार्ट में एरर है तो बच्चों मेरे ए में एरर लगाना, कहीं पर एग्जाम में हो। अगर बी पार्ट में है तो बी पार्ट में एरर लगाना, सी पार्ट में एरर है तो सी पार्ट में लगाना, अगर नो एरर है तो आप इसे नो एरर कर सकते हैं। देखिए आपको माइंड में आएगा कि सर एग्री, देखिए एग्री वर्ड होता है, एग्री के साथ हम टू भी लगाते हैं और एग्री के साथ हम विद लगाते हैं। बात करते हैं कि एग्री के साथ टू भी लगता है और एग्री के साथ विद लगता है। तो हो सकता है कि कंफ्यूजन अगर क्रिएट ना हो तो और चलिए कि यहां पर कर देते हैं कि एग्री टू कर दें। तो ये देखिए एग्री विद आपका समबडी के साथ लगता है। समबडी का मतलब होता है जब भी किसी पर्सन की बात होगी तो हम किसका काम करेंगे, एग्री विद लगाएंगे। एग्री टू प्रपोजल या किसी और चीज से हम एग्री होते हैं तो उसमें हम एग्री के साथ क्या लगा देते हैं, टू लगाते हैं। इसका मतलब यहाँ पर ये सही है। देखिए दे, दे सब्जेक्ट कैसा है, प्लूरल सब्जेक्ट है लेकिन पास्ट के है, दे एग्रीड सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गई है, टू रिपेयर द डैमेज। देखिए फ्रीली ऑफ चार्ज नहीं होगा, क्या होगा, फ्री ऑफ चार्ज। क्या हो जाएगा यहाँ पर, फ्रीली की जगह पर फ्री ऑफ चार्ज हो जाएगा। आशा करते हैं ये क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे समझ में। इसकी PDF हम बता रहे हैं आपको कहां मिलेगी, सिर्फ और सिर्फ Telegram channel पर मिलेगी। जो आप लोगों का ASEC_ENGLISH का Telegram channel है उसी पर PDF मिलेगी। दूसरा खूबसूरत सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ रहा है, रेडी हो जाइए क्वेश्चन को देखने के लिए नहीं, सोल्व करने के लिए। देखिए दिख रहा होगा, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। दूसरा सॉल्व करने की कोशिश करें, क्या लिखा है सॉल्व करने की कोशिश करें। इसमें बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा देखिए जितने लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे वो आप लोगों के बहुत इजी होते हैं, डरने की जरूरत नहीं है। लिखा है when Tarun heard the news this That his father had been hospitalized. He cancelled his trip and returned back to his village. मान लीजिए हम हिंदी नहीं बता रहे हैं, वैसे जब भी अगर व्हेन से कोई क्लाउज शुरू होगा तो व्हेन से क्लाउज शुरू होने वाला क्लाउज आपके किसमें रहता है? सिंपल पास्ट में रहता है। किसमें रहता है? सिंपल पास्ट में रहता है। उसके बाद दूसरा क्लाउज जो रहेगा आपका वो पास्ट परफेक्ट में रहेगा, पीपी में रहता है। किसमें रहेगा? पीपी में। इसका मतलब यहाँ पर ही हैड बी टू आ गया है, ये पास्ट परफेक्ट आ गया, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। पैसिव में भी बन सकता है, मतलब पिताजी खुद हॉस्पिटल गए नहीं थे, पिताजी को हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। इसका मतलब यहाँ पर पैसिव की अगर बीन नहीं होता तो पहला पॉइंट ये हो सकता, तो यहाँ पर एरर हो सकती थी। दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि अगर हमने बीन नहीं लगाते तो एरर हो सकती, बीन लगा है, अगर यहाँ पर ईडी नहीं लगाते तो एरर हो सकती थी, यहाँ पर हैव लगा के एरर बना सकते थे। बहुत से पॉइंट हैं हम एरर बना सकते हैं। देखिए अगर प्रेजेंट, देखिए हमने बताया था प्रिंसिपल क्लाउज अगर पास्ट में आपका आ गया है, प्रिंसिपल क्लाउज है तो पूरा सेंटेंस पास्ट में रहेगा। अगर यहाँ पर हियर्ड है, यहाँ पर हैव होता तभी गलत हो जाता, यहाँ पर कैंसिल होता फिर भी गलत हो जाता, क्योंकि कैंसिल अगर यहाँ पर कर देते तो प्रेजेंट की नहीं। अगर प्रिंसिपल क्लाउज पास्ट में है तो पूरा सेंटेंस पास्ट में रहेगा, यहाँ पर भी गलत नहीं है। देखिए जिसे हम बोल देते हैं सुपरफ्लुअस में कि कभी भी गाँव में बोला जाता है गाड़ी पीछे बैक करो, अगर पीछे का मतलब ही है, बैक करने का भी मतलब पीछे होता है, और पीछे बोलो इसका मतलब दोनों वर्ड सुपरफ्लुअस हो जाते हैं। कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिनमें वो चीज छुपी हुई है, जैसे हम बोल देते हैं कजिन सिस्टर है, कजिन का मतलब ही होता है चचेरा या ममेरा या कैसा भी भाई, उसके साथ सिस्टर ब्रदर का प्रयोग हम नहीं कहते हैं। आशा करते हैं समझ में आ गया। इसी तरह हम रिटर्न के साथ वेक का प्रयोग नहीं करते हैं, या तो लिखें रिटर्न या तो लिखें बेक, इसीलिए रिटर्न के साथ हम बेक का प्रयोग नहीं करते हैं। देखिए क्वेश्चन कितना बड़ा था, पकड़ने में बहुत ज्यादा आसानी थी। आशा करते हैं समझ में आया होगा। तीसरा क्वेश्चन खूबसूरत सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ चुका है। क्या लिखा है? The governing board, the governing board comprises of several disgusting personalities. देखिए आंसर में कहां पर एरर है, आशा करते हैं समझ में आ गया, आया होगा। कहां पर एरर है? कंप्राइज के साथ ऑफ का प्रयोग नहीं किया जाता, तो किसके साथ आपका प्रयोग किया जाता है? कंसिस्ट के साथ। ऑफ कंसिस्ट प्लस ऑफ होता है, कंसिस्ट के साथ फिक्स प्रीपोजिशन ऑफ का प्रयोग किया जाता है। और कंप्राइजेज हो या कंप्राइज हो, इसके साथ ऑफ का प्रयोग नहीं किया जाता है। पॉइंट है, बहुत ही बेहद अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को समझ में आना चाहिए कैसे कैसे हम क्वेश्चन को हमें पकड़ना है, हिंदी नहीं निकालनी है। आगे बढ़ते हैं। देखिए आप लोगों के सामने आ चुका है, आप बेहतरीन खूबसूरत सा, देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा, लेकिन क्या पता है आप लोग पकड़ पा रहे हैं कि नहीं पकड़ पा रहे हैं। देखिए क्या है, लिखा है कि my uncle, my uncle does not spend so much money of that house unless he thinks of moving in soon. क्या पकड़ पा रहे हैं इस सेंटेंस में? इस सेंटेंस में अगर कोई पकड़ पाएगा, अगर कोई बच्चा होगा जिसने पढ़ा होगा हमसे, तो वो पकड़ लेगा कि इसमें सर टेंस की एरर है। किसकी एरर है? टेंस की एरर है।
टेंस की एरर। पहला अगर यहाँ पर कौन सी एरर दे सकता था, यहाँ पर लिखा है my uncle does not spends अगर कर देता तो गलत हो जाता, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी एक बार सिंगुलर आ चुकी है, फिर बार बार नहीं है, क्योंकि do does और डिड के बाद वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है। My uncle does not spend so much money of that house. अब ये देखिए अंकल जी जब भी मनी स्पेंड करेंगे घर बनाने के लिए, वो प्रेजेंट में करेंगे, पास्ट में करेंगे या फ्यूचर में करेंगे। देखो टेंस फ्यूचर नहीं बनता है, फ्यूचर एक टाइम होता है। अब बताने की कोई कोशिश करेगा तो क्या हो जाएगा कि अंकल जी ये टेंस हमारा प्रेजेंट में नहीं, किसमें जाएगा, फ्यूचर में जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर डज नहीं लगेगा तो क्या लग जाएगा आपका, will not spend, will not spend, ये आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, आप लोग उसकी प्रतीक्षा कर रहे होंगे, आ रहा है, खूबसूरत सा क्वेश्चन है, देखना नहीं सोल्व करना है, सोचना है कैसे करना। देखिए आ गया है खूबसूरत सा क्वेश्चन, इसमें दो क्वेश्चन एक साथ दिए हुए हैं, फाइव दिया हुआ है, सिक्स दिया हुआ है, दोनों ही क्वेश्चन बेहद आसान है, बहुत ही ज्यादा इजी हैं। तो आशा करते हैं कि पॉइंट इसमें आप लोग गलती नहीं करेंगे। बताइए कि क्या हो जाएगा इसमें आंसर, बताने की कोशिश करें, बताने की कोशिश करें। जब भी हमने बताया था कि कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं, जैसे ईदर और होता है आपका, सुनिए हमारी बात, ईदर के साथ और लगता है, नीदर के साथ नॉर लगता है, नॉट ओनली के साथ बट आल्सो लगता है, और ये कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं, इनके बाद में एक सब्जेक्ट आएगा, ये दो सब्जेक्ट को कंबाइन करते हैं, हमेशा इसके साथ वर्ब आएगी, वर्ब हमेशा नियरेस्ट वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है या फर्स्ट वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है। बात करेंगे वो बताएँगे, जितने भी कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं उनमें जो भी वर्ब लगेगी वो हमेशा नियरेस्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगती है। यहाँ पर अगर होता माई, यहाँ पर लिखा होगा नीदर दे अगर हो जाता तो आर नहीं आपको करना था, क्योंकि सब्जेक्ट किसके अकॉर्डिंग वर्ब लगेगी, नॉर के बाद देख लिए, नॉर के बाद क्या लिखा है my brother, my brother singular है या प्लूरल है, तो बच्चा बोलेगा सिंगुलर है, तो आर की जगह हम क्या कर देंगे, इज कर देंगे, आर की जगह क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा। अब छठा क्वेश्चन को आंसर करें देने की क्या हो जाएगा, आशा करते हैं समझ में आया होगा। क्वेश्चन बहुत इजी है। देखिए यहाँ पर लिखा है she does not, she singular subject है तो सिंगुलर वर्ब आ गए, she does not get along with, देखिए along with her sisters in laws, her sisters in laws, जो भी जिनका भी अगर हेड वर्ड का हम प्लूरल बनाते हैं, सिस्टर इन लॉ हो, ब्रदर इन लॉ हो, फादर इन लॉ हो, इसमें अगर किसी का भी प्लूरल अगर हमें बनाना हो तो हेड वर्ड को पकड़ा जाता है। हेड वर्ड क्या है इसमें, सिस्टर है, तो सिस्टर्स इन लॉज नहीं होता है, क्या होता है, सिस्टर्स इन लॉ। क्या हो जाएगा आपका, sisters in law, sisters in law, इसका प्लूरल बन जाएगा। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। बेहद आसान क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके लोगों के सामने आ रहा है, देखिए और सोल्व करने की कोशिश करिए, बैठना नहीं है, देखना नहीं है, लेट गए इंटरेस्ट लगेगा। PDF आप लोगों को हम प्रोवाइड कराएँगे, लेक्चर से पहले PDF आप लोगों को मिला करेगी। आज की कोई बात नहीं, कल से जब भी लेक्चर आया करेगा उससे पहले आप सोल्व करके बैठे फिर लेक्चर देखें, देखिए आपसे कितने क्वेश्चंस हुए हैं 25 में या 30 में, ज्यादा समय नहीं लगेगा, 20 से 25 मिनट में आप सोल्व कर जाएँगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या लिखा है, प्लीज गिव मी, देखिए please give me the binocular, I want to look at the hills. देखिए लुक के साथ कई प्रीपोजिशन लगते हैं। जब लुक एट का मतलब क्या होता है, देखना, आई हिल्स मुझे क्या देखना है कि आप मुझे दूरबीन दिए, बाइनोकुलर मतलब क्या होता है, दूरबीन होता है। बात करते हैं कि कुछ नाउन ऐसे होते हैं, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनके साथ कभी, कुछ नाउन ऐसे होते हैं जिनके साथ हम क्या नहीं लगाते हैं, ए एन दा नहीं लगाते। वो नाउन कैसे होते हैं, उनको हम अनकाउंटेबल नाउन में कंसीडर करते हैं। अनकाउंटेबल नाउन के पहले आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है, पहला पॉइंट ये है। और बाइनाकुलर्स होते ही नहीं कभी, क्या होता है बाइनाकुलर, जिस तरीके से आप पेंट बोल देते हैं, पेंट नहीं होता है, क्या होता है, पेंट्स होता है, टंग्स होता है। इस तरीके से जो कुछ होते हैं फ्रेज, जो हम नाउन का लेक्चर बताएंगे तब बताएंगे, बाइनाकुलर नहीं बाइनाकुलर्स होता है। आइए देखिए आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन नंबर एट, सोल्व करने की कोशिश करें। आ गया है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। जिस तरीके से देखिए हम इंट्रोडक्शन देते हैं, लिखा है myself and Rajkumar, myself and Rajkumar have been friends since childhood. अब देखिए एक बात करते हैं कि यहाँ पर हैव क्यों लगा सर, हैज क्यों नहीं लगा, पहले पॉइंट तो यह है आखिर क्यों लगा। यहाँ पर सिंस आया है, यहाँ पर फॉर क्यों नहीं आया है, ये भी पॉइंट हो सकता था। अगर सिंस आया है, सिंस और फॉर आया है तो यहाँ पर ये सेंटेंस आपका एक्टिव में है या पैसिव में है, ये भी बात करते हैं। चलिए हम, क्योंकि पॉइंट सारे सीखने हैं अगर कोई चीज, देखिए हम लोग इंट्रोडक्शन देते हैं, जिसे आपने इंट्रोडक्शन मान लीजिए बोल दिया my self अभय। देखिए subject myself reflexive pronoun होता है और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कभी भी सब्जेक्ट के स्थान पर नहीं आते। सब्जेक्ट या तो नाउन बनता है या प्रोनाउन बनता है या नाउन इक्विवेलेंट बनते हैं। My self तो सब्जेक्ट होता ही नहीं है, ये क्या होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, इसीलिए सब्जेक्ट के स्थान पर नहीं आ सकता है। तो क्या हो जाएगा राजकुमार, क्या वो लिख सकते हैं इसे हम राजकुमार, राजकुमार के बाद लिखेंगे एंड, एंड I, क्योंकि टू थ्री वन के अकॉर्डिंग आप पढ़े होंगे शायद, उसके अकॉर्डिंग आप थ्री टू वन या one two three, three two one के अकॉर्डिंग पढ़ा होगा, वो सब चीजें आप लोगों को हम बाद में क्लियर करेंगे। क्या हो जाएगा यहाँ पर है my self subject नहीं बनता है, मतलब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन को हम सब्जेक्ट के स्थान पर नहीं लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या हो जाएगा राजकुमार एंड I. अब देखिए राजकुमार एक सब्जेक्ट हो गया है, एंड से हमने जोड़ दिया है, आई हो गया, दो सब्जेक्ट हो गए, दो सब्जेक्ट तो हो जाएंगे, इसका मतलब एक से ज्यादा होने पर प्लूरल वर्ब आएगी। अब हैज सिंगुलर वर्ब होती तो have plural verb हो जाएगी। सिंस चाइल्डहुड की बात की है, चाइल्डहुड मतलब है फिक्स है, इसीलिए हम ड्यूरेशन, फॉर ड्यूरेशन के लिए, टाइम और ड्यूरेशन के लिए हम फॉर का प्रयोग करते हैं, इसीलिए फॉर का प्रयोग नहीं होगा। सिंस और फॉर लगने पर टेंस दो ही बनते हैं, या तो प्रेजेंट बनता है या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस बनता है। वो बात करते हैं कब कहां पर बनता है, बात करते हैं। अब देखिए यहां पर have been आया है, ये तुम्हारी बी की थर्ड फॉर्म होती है, ये आपकी बी की थर्ड फॉर्म होती है, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आना फिक्स है। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट नंबर नाइन पर आते हैं। बेहद ही आसान क्वेश्चन आप लोगों के सामने दिख रहा होगा। बताइए क्वेश्चन क्या है। देखिए कुछ लोग कहेंगे कि सिलेबस का प्लूरल ये ऐसा होता ही नहीं है, बोल सकते हैं या सिलेबाई होता है या सिलेबसेस होता है। हम आप लोगों को बता रहे हैं कि सिलेबस को सिलेबाई और सिलेबसेस दोनों इसके प्लूरल होते हैं। ठीक है, पहला पॉइंट तो यह है कि यहाँ पर एरर नहीं है। Of all schools have been finalised. बताइए आंसर क्या होगा इसका। देखिए हम कितनी एरर बन सकती है इस सेंटेंस में हम बता रहे हैं। यहाँ पर पहली एरर बन सकती थी कि सिलेबसेस की जगह पर अगर हम सिलेबस कर दें, ई एस हटा दें, अगर हम सिलेबस कर दें तो यहाँ पर हैव नहीं हैज आ जाएगा। अगर हम सिलेबसेस कर देंगे तो हैव आ जाएगा, क्योंकि आप एक प्रीपोजिशन के पहले वाला बना हुआ सब्जेक्ट होता है और सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल आएगी। पहला बात यह है। दूसरी बात है कि ऑल के बाद अगर यहाँ पर स्कूल होता तो गलत हो, क्योंकि ऑल के बाद कैसा नाउन आएगा, ऑल के बाद प्लूरल नाउन आएगा, ऑल के बाद आपका प्लूरल नाउन आएगा, इसीलिए यहाँ पर ऑल स्कूल्स नहीं, ऑल स्कूल्स की जगह क्या हो जाएगा, ऑल स्कूल नहीं हो सकता है। अब है बीन, यहाँ पर एक्टिव की आपको जरूरत है या पैसिव की जरूरत है, बात करते हैं। आप लोगों को बताना है कि ए बी की जरूरत है या पीबी की जरूरत है, ये आप लोग सोचना, फिर हमें क्या हो सकता है। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। पैसिव बनेगा क्योंकि सिलेबस स्कूल आप सिलेबस नहीं जारी करेंगे, सिलेबस जारी करने वाला स्कूल से कोई ना कोई अदर पर्सन, इसीलिए हमें यहाँ पर ए बी की नहीं पीबी की जरूरत पड़ेगी। पीबी का मतलब क्या हो जाएगा आपका, पैसिव वॉइस हो जाएगा। ठीक है, आशा करते हैं पॉइंट। देखिए खूबसूरत सा क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों के सामने उपलब्ध हो, हो रहा है, हो रहा है नहीं मतलब हो गया है। अगर हो गया है तो सॉल्व करने की कोशिश करें, लेटे लेटे वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं है। बताइए क्या हो सकता है, कहां पर एरर है, एरर है कि नहीं एरर है। तो पीछे वाला क्वेश्चन से पहले पीछे वाला क्वेश्चन का आंसर नहीं बताया था क्या, देख लिए। इसका मतलब अगर पीछे वाला क्वेश्चन आप किसी प्रकार की कोई एरर नहीं है, क्या है आपका, नो एरर है। पीछे वाला क्वेश्चन क्या है आपका, नो एरर है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों के सामने दिख रहा है, क्या इसमें एरर है, कोई एरर है या नहीं है, बताइए क्या एरर है। इसमें लिखा है कि he does not carry any grudges against his friend for not taking him into confidence. Taking, देखिए एक ईडियम होता है, taking him into confidence, taking him into confidence idiom होता है। क्या होता है इसका मतलब होता है किसी को विश्वास, किसी को, किसी को, किसी को विश्वास में लेना, मतलब यह है कि इसका किसी को विश्वास में लेना मतलब किसी का आप विश्वास लेना, ये ईडियम होता है, ध्यान रखना। इसमें यहाँ पर हिज हिज कुछ नहीं होगा, ईडियम फिक्स होते हैं, मुहावरे आपके फिक्स होते हैं कि टेकिंग हिम इनटू कॉन्फिडेंस। कभी कभी यहाँ पर कह देगा टेकिंग हिम इन, इसे याद करना, taking him into confidence idiom होता है किसी को, किसी को विश्वास में लेना। एक यहाँ पर दिख रहा है कि अगर ये सब्जेक्ट है, he does not, subject singular verb singular, carry against, ये इज किसके लिए वर्ब आई है, ये बी इज किसके लिए वर्ब है? अगेंस्ट है, अगेंस्ट प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद नहीं आएगा, इसका मतलब यहाँ पर इज नहीं हिज होगा। क्या हो जाएगा? हिज होगा, अगेंस्ट हिज, क्योंकि ही के अकॉर्डिंग प्रयुक्त प्रोनाउन हो जाएगा। यहाँ पर ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, जो भी टाइप करने पर भी मिस्टेक हो सकती है। क्या है? अगेंस्ट हिज होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आप लोगों के सामने उपस्थित है। देखिए इलेवन और ट्वेल्व एक ही में है, बेहद आसान क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करें क्या आंसर होगा। जल्दी कोशिश करें, जल्दी से आंसर बताने की कोशिश करें, क्या होगा आंसर। देखिए यहां पर लिखा है कि we saw sand sculptures in the beach. देखिए आप लोगों ने उसका खूब सॉन्ग सुने होंगे, in the beach, in the beach क्या बोला जाता है जब वो गाना गाते हैं, ऑन द बीच होता है या इन द बीच. देखिए सॉन्ग पर भी ध्यान दिया करो, जब इंग्लिश में बोलते हैं क्या बोल देते हैं, इन द बीच नहीं होता है, क्या होता है आपका on the beach, on the beach, on the beach, on the beach. आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया। एक क्वेश्चन आप लोगों का देखिए, जब भी ऐसे दिखे इसका मतलब एक क्वेश्चन किसका रहता है, क्यूटी का रहता है। क्यूटी बोले तो क्वेश्चन टैग, क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, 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 बस ये क्वेश्चन टैग बोले तो एबीएस, एबीएस, एबीएस। ऑक्सिलरी होती है और बैलेंस होती है और उसका सेटिंग करनी पड़ती है कि सेटिंग में क्या दिक्कत है, प्रेजेंट में, सॉरी प्रेजेंट में नहीं, वो सेटिंग में आपका करना पड़ता है कि निगेटिव है या पॉजिटिव, इस तरीके देखा जाता है। क्वालिटी मतलब बताएंगे क्यूटी का मतलब होता है एबीएस, एबीएस, एबीएस। यहां पर लिखा है देखिए एवरीबडी, एवरीबडी आपका सिंगुलर है, पहली बात तो है, इसका मतलब है कि ये सेंटेंस पॉजिटिव है या निगेटिव है। देखिए वर्ब उठाई जाती है इसमें, वर्ब यहाँ पर हैज है। अब एवरीबडी हो, समबडी हो, नोबडी हो, इसके लिए यहाँ पर वर्ब नहीं, सेंटेंस में इसके सब्जेक्ट अकॉर्डिंग लगाई जाती है। एवरीबडी, समबडी, नोबडी के लिए हमेशा सब्जेक्ट दे प्लूरल रहता है, अगर दे आ जाएगा दे के लिए वर्ब हैज नहीं, हैव आएगी, सेंटेंस पॉजिटिव है इसीलिए हमें निगेटिव करना पड़ेगा, हैवंट दे हो जाएगा। ये सेंटेंस है आपका नो एरर। कैसा है आपका? नो एरर। देखिए आगे बढ़ते हैं खूबसूरत अंदाज में, खूबसूरत सा सवाल जिसे आप खूबसूरत तरीके से करेंगे। देखिए अब क्या करेंगे, इसमें बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर लिखा है द टीचर टोल्ड डेथ। देखिए एक वर्ड है, जो जो वर्ड होते हैं हेडलाइट उनको याद करना आप लोगों की प्राथमिकता है, सीखना है। लिखा है डेट, अब डेट से दो सेंटेंस जुड़ गए हैं कि द स्टूडेंट्स शुड हैव. देखिए हैव, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, मॉडल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ गई है, लेकिन हैव को चाहिए वर्ब की third form. Gone to the library, instead के साथ ऑफ लगता है, इनस्टीड ऑफ, ऑफ है यहाँ पर प्रीपोजिशन के बाद having wasted their time, wasted their time. अब देखिए यहां पर देयर टीचर के लिए नहीं, देयर किसके लिए लगा है, स्टूडेंट के लिए, क्योंकि टाइम कौन वेस्टेड करते हैं अपना, टीचर नहीं। यहां पर अगर हिज होता तो भी गलती हो सकती थी। बताइए क्वेश्चन सही है या गलत है, तो बताइए इसमें क्या गलत है। देखिए टोल्ड, टोल्ड आपका जब भी आएगा तो टोल्ड के बाद हमेशा ऑब्जेक्ट आता है। देखिए टोल्ड कभी अकेला नहीं आ जाता है, टोल्ड के साथ हमेशा ऑब्जेक्ट आता है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं आया है, इसका मतलब यहाँ पर टोल्ड नहीं आएगा, तो टोल्ड नहीं आएगा तो क्या आएगा? सेड आएगा। सेड किसके बाद? सेड के बाद ऑब्जेक्ट नहीं आता है। टोल्ड के बाद टोल्ड प्लस ऑब्जेक्ट होता है, पॉइंट नोट करना, सेड के बाद ऑब्जेक्ट नहीं आता। आइए क्वेश्चन नंबर 14 की ओर बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही ईजी है, किसी प्रकार की इसमें किसी को दिक्कत नहीं हो सकती। देखिए लिखा ही इज, इसका मतलब एक सब्जेक्ट होगी, उसकी अपनी वर्ब होगी, उसके बाद वन आएगा और वन के बाद कोई भी आपका प्रीपोजिशन आ सकता है और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा प्लूरल नाउन आएगा, प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा। ध्यान रखना, इसका मतलब सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब सिंगुलर, जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब। वन आ गया और प्रीपोजिशन आ गया है one of the tallest boy, तो बॉय क्या हो जाएगा? प्लूरल काउंटेबल नाउन के लिए क्या हो जाएगा? बॉयज हो जाएगा। One of the tallest boys in the class, in the class. ये कहां पर एरर थी? बी पार्ट में एरर है। किस पार्ट में एरर है? बी पार्ट में एरर है। देखिए सबसे अच्छा क्वेश्चन आने वाला है 15 नंबर, जिसका आप इंतजार कर रहे हैं। देखिए आ गया है आप लोगों के सामने, बताने की कोशिश करें क्या आंसर होगा। He is, he sorry is नहीं, was awarded with a, with a doctorate degree for his new invention. देखिए इन्वेंशन और बताएंगे डिस्कवर में क्या अंतर है, किसी दिन लेक्चर बताएंगे। दोनों का मतलब आप खोज पड़े होंगे बचपन में, लेकिन डिफरेंस होता है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, एक हम वर्ड लिख रहे हैं आप लोगों के सामने, अबेट, अबेट लिख रहे हैं, एक वर्ड लिख रहे हैं अबे, अवार्ड लिख रहे हैं, और वर्ड लिख रहे हैं इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टी, इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेट लिख रहे हैं, और एक वर्ड लिख रहे हैं साइन और सिग्नेचर में डिफरेंस बताएंगे कि साइन और सिग्नेचर के बाद इसके बाद आएगा आपका प्रीपोजिशन, लेकिन इसके बाद कभी नहीं आता है प्रीपोजिशन। अगर लगा दिया आपने प्रीपोजिशन दिया जाएगा, अबेट के साथ फॉर दिया जाएगा, अवार्ड के साथ विद दिया जाएगा, इन्वेस्टिगेट के साथ इनटू या टू दिया जाएगा, साइन के साथ इन दिया जाता है। अगर इसके साथ दिया जाएगा तो प्रीपोजिशन इसके बाद कभी नहीं आया। अगर लगा दोगे प्रीपोजिशन तो एसएससी आपका काट लेगी 2.5 नंबर। इसीलिए अवार्डेड के साथ सिर्फ सिर्फ सीधे ऑब्जेक्ट आता है, इनके बाद वर्ब, क्योंकि ये वर्ब हैं और प्रीपोजिशन के बाद, प्रीपोजिशन के बाद यहाँ पर ये नाउन अगर बन जाएंगे तो भी इसके बाद प्रीपोजिशन आएगा। यहाँ पर ये क्या बन रही है अभी? वर्ब बन रही है, वर्ब के बाद प्रीपोजिशन नहीं आती है। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए 16 आप लोगों के सामने है, बेहद ही खूबसूरत सवाल है। देखिए इस खूबसूरत सवाल को खूबसूरत तरीके से सॉल्व करना है जिसमें किसी प्रकार की आपको कंफ्यूजन ना हो।
देखिए बहुत ही अच्छा, देखिए यहाँ पर पढ़ के पकड़िए वर्ड क्या लिखा है, एंड। एंड से जब हमने बताया था एंड एक कोरिलेट कंजंक्शन है, इसके पहले सब्जेक्ट आएगा, एक इसके बाद में सब्जेक्ट आएगा। इसका मतलब अगर इसके सब पहले सब्जेक्ट आएगा एक बाद में आएगा, तो बताइए यहाँ पर एंड के बाद to be a king, to be a king and bear a crown. देखिए दोनों जगह बियर अ क्राउन, देखो कौन क्राउन पहनेगा, ताज राजा ही पहनेगा। इसका मतलब टू बी अ किंग पूरा क्या बन गया है, यही नाउन इक्विवेलेंट होते हैं कि टू बी अ किंग यहाँ पर सब्जेक्ट बन गया, इसीलिए आर नहीं क्या आ जाएगा आपकी इज, इज, इज आएगी। बताइए आंसर क्या होगा, यहाँ पर आर की जगह इज आएगा, क्योंकि यहाँ पर क्राउन कौन पहनेगा, राजा ही पहनेगा। मतलब राजा अगर पहनेगा तो राजा सिंगुलर सब्जेक्ट हुआ, सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए सिंगुलर वर्ब आएगी। देखिए क्वेश्चन नंबर 17, इसे बताने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि बताया है हमने कि नन के बाद प्रीपोजिशन आ जाएगा और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है। मतलब नन प्लस प्रीपोजिशन और प्लस प्लूरल काउंट, इसका मतलब द स्टूडेंट नहीं हो जाएगा, क्या हो जाएगा, the students in the class scored below the given cut off marks, given cut off marks. कहां पर एरर थी, जो एरर है वहां पर पकड़नी है। ये पॉइंट तभी आपके क्लियर होंगे जब आपने अच्छे से स्टडी की होगी, कहीं पर भी किसी भी क्लासरूम में बैठकर किसी भी यूट्यूब चैनल से, तभी आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे, अन्यथा इनको देखने में आसान लगेंगे, आप इनमें गलत कर जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 18, जिसने भी मेरी वीडियो अगर सारी देखी है वो गलत नहीं करेगा किसी भी कीमत पर, वो क्वेश्चन पढ़ेगा और सीधे से आंसर टिक करेगा, उसकी नजरें वहीं तक जाएंगी जिस तरीके जिस, जिस तरीके से चीते की चाल बाज की नजर, उसमें कहता है बाजीराव की तलवार पर संदेह नहीं करते, इसीलिए जिसने भी हमारी वो वीडियो देखी होगी उस पर हमें बिल्कुल भी संदेह नहीं होगा, वो बिल्कुल भी उसमें संदेह नहीं होगा, वो यहाँ पर काटेगा विच लगा देगा डेट, उसका हमें बिल्कुल भी संदेह नहीं है। जिस तरीको, जिस तरीका से बाजीराव कहता है उसी तरीके से हमारे भी जितने बच्चे हैं उन पर हमें बिल्कुल भी किसी प्रकार का डाउट नहीं है, क्योंकि क्या है यहां पर दिख रहा है, few, few is the member of the NASA folds. देखिए few is the member of the NASA fold, इसके साथ हमेशा लगता है डेट। इसकी दुश्मनी नासा फोल्स की दुश्मनी किसके साथ है, डब्ल्यू एच फैमिली के साथ इसकी दुश्मनी है। जहां पर भी दिखेगा डब्ल्यू एच फैमिली उसका कर देगा सत्यानाश। देखिए एन से नन, नथिंग, ए से एनी, एनीथिंग, एस से सम, सेम, समथिंग, ए से ऑल, एफ से फ्यू, ओ से ओनली, ओ से ओनली, एल से लिटिल, एस से सुपरलेटिव डिग्री। देखिए few, few is the member of the NASA fold, तो कैसे आएगा विच, लगाइए डेट, डेट, डेट। अगर हमने बताया था ये पॉइंट अगर आप पता होंगे क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं है, सीधे आप 5 से 7 सेकंड में पढ़ जाएंगे। नहीं तो अगर जिन्हें नहीं पता होगा क्वेश्चन पढ़ेगा, हिंदी निकालेगा, इरिटेट होगा, छोड़ देगा, या तो गलत भी हो सकता है। वो सोचेगा फ्यू पीपल लिखा है, पीपल के लिए हमेशा हु आता है, विच तो आएगा नहीं, वो यहां पर कर देगा हु। कल को अगर यहां पर भरने को तो क्या कर सकते हैं आप, हम पॉइंट नहीं बता रहे कि एरर नहीं बता रहे कि इस पार्ट में एरर है, हम ये बता रहे हैं कि कहां पर एरर क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 19, बहुत ही अच्छा एवं खूबसूरत सा क्वेश्चन है, बताने की कोशिश करें क्या हो जाएगा क्वेश्चन। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 लिखा है कि most people like to rest after a day here work what. देखिए व्हाट एक कंजंक्शन है, कंजंक्शन से पहले वाला सेंटेंस देखिए ये है प्रिंसिपल क्लॉज। प्रिंसिपल क्लॉज आपका किसमें दिख रहा है, प्रेजेंट में दिख रहा है। अगर प्रिंसिपल क्लॉज अगर आपका प्रेजेंट में है तो आगे वाला सबऑर्डिनेट क्लॉज, जितना भी आपका सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट क्लॉज आपका किसमें रहेगा, प्रेजेंट में रहेगा। हमें एक कितनी बार बात बोल चुके हैं, अगर प्रिंसिपल क्लॉज आपका प्रेजेंट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज आपका किसमें हो जाएगा, प्रेजेंट में। इसका मतलब ही सीम्ड नहीं, क्या हो जाएगा, सीम हो जाएगा, सीम हो जाएगा या सीम्स हो जाएगा, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का हमें प्रयोग करना पड़ेगा। आशा करते हैं पॉइंट हमें आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आ गया। देखिए यहाँ पर ये टू हैव है लिखा है, टू हैव लिखा है, टू हैव क्या है, इन्फिनिटिव है। मेरे बच्चों इन्फिनिटिव है कि टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी या इन्फिनिटिव है, आप लोग बताने की कोशिश करेंगे। अगर इन्फिनिटिव है तो टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए, या तो प्रीपोजिशन है। देखिए क्या है, आप लोग एक बार कमेंट करने की कोशिश करें, क्योंकि आप देखेंगे कि आप कोई पॉइंट पकड़ पाते हैं कि नहीं, नहीं तो कल इसे हम रिवाइज करके एक बार अच्छे से बता देंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 20, जिसका आप लोगों को बेहद आसान सवाल है, बेहद ही आसान सवाल है। इसमें किसी प्रकार की कोई आप लोगों को दिख रहा होगा कि क्या लिखा है, एनिशियंट आर्टिफैक्ट्स आर। देखिए सब्जेक्ट आपका कैसा है, सिंगुलर नहीं प्लूरल है, तो प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब आ जाएगी। A part of a global heritage and should not be sold. देखिए यहाँ पर एरर हो सकती थी कि बी के बाद यहाँ पर कर देते सेल, अगर सेल कर देते, क्योंकि बी पैसिव में बनता है, जिसे लिखा होगा टू बी के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। चाहे यहाँ पर बी के बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, टू द हाईएस्ट वाइडर। ये question no error, no error, no error. ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 इसमें बताने की क्वेश्चन पीछे आ चुका है। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इधर क्या हो जाएगा, नीदर नॉर, इधर और, इधर के साथ और, neither nor, not only but also. जब भी दो सब्जेक्ट इसमें कंबाइन होते हैं वर्ब हमेशा नियरेस्ट वाले सब्जेक्ट अकॉर्डिंग लगाई जाती है। ये बात तो पॉइंट समझ में आप लोगों को आया ही होगा। तो बताइए कि इसमें क्या एरर हो सकती है, हमें बताने की कोशिश करें। देखिए सब्जेक्ट यहाँ पर neither he nor his brother can. देखिए कैन मॉडल हो, मॉडल में सब्जेक्ट सिंगुलर हो या प्लूरल हो, मॉडल पर कोई फर्क नहीं पड़ता। वॉक फास्टर देन, देखिए यहाँ पर कंपैरिजन हो रहा है, देन देन देन, देन का मतलब हो जाए सीडी। डिग्री कितनी होती है, PCS, PCS, positive degree, comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री। याद करो तुरंत PCS, positive degree, comparative degree और सुपरलेटिव डिग्री। हमने पॉजिटिव में एज एज सो एज बताया था, कॉम्परेटिव में कंपेयर होगा और सुपरलेटिव में किसी चीज की कंपेरिजन हमेशा दो से ज्यादा में होगा। देन अब देखिए कंपेरिजन सब्जेक्ट से हो रही है या ऑब्जेक्ट से हो रही है। अब देखिए कंपैरिजन अगर सब्जेक्ट से हो रही है तो यहाँ पर सब्जेक्टिव केस आएगा, अगर ऑब्जेक्ट से हो रही है तो ऑब्जेक्टिव केस आ जाएगा। अब देखिए नीदर ही अब ही से हो रही हो या हिज ब्रदर से हो रही हो, इसका मतलब दोनों में सब्जेक्टिव केस है, तो मी की जगह क्या आ जाएगा, आई आ जाएगा। देखिए बेहतरीन सवाल है, पकड़े ना रहना कि नीदर नॉर इधर और के साथ वर्ब की हमेशा एरर दी जाएगी, नहीं, बहुत सी एरर बन सकती हैं, इसीलिए पॉइंट हमने आप लोगों के सामने रखा था। बेहद ही आसान सवाल था, इसके आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल आने वाला है। देखिए इस सवाल को गलती नहीं करनी है, आप लोग बताएंगे इस सवाल में क्या एरर है, एरर है भी कि नहीं है। देखिए इट इज इजी, इज के बारे में हमने बताया था कि इज कब हेल्प वर्ब बनती है, कब लिंकिंग वर्ब बनती है। अगर देखिए इजी क्या है, इजी आपका एडजेक्टिव है। देखिए इज क्या, इजी क्या है, एडजेक्टिव है। हम बात करते हैं कि अगर एडजेक्टिव हो, एडजेक्टिव बाद हमेशा टू प्लस वी वन का प्रयोग किया जाएगा। ध्यान रखना एडजेक्टिव बाद टू प्लस वी वन का प्रयोग आप लोगों को करना है। एडजेक्टिव बाद किसका प्रयोग करना है कि टू प्लस वी वन का प्रयोग करना है। इसका मतलब एडजेक्टिव आ गया है तो यहां पर ये पार्टिसिपल का प्रयोग नहीं करेंगे, डिस्गस्टिंग का प्रयोग नहीं करेंगे, तो यहां पर क्या कर देंगे हम टू प्लस, अब इसमें आई एन जी हटा देंगे, टू डिस्गस्टिंग हो जाएगा, टू प्लस आई एन जी हम हटा दें, क्योंकि एडजेक्टिव बाद टू प्लस बी वन का प्रयोग करना है। आशा करते हैं पॉइंट समझ में आया होगा। देखिए ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन नंबर बताने की कोशिश करें, क्वेश्चन है बहुत ही इजी। देखिए क्या आंसर हो सकता है question number three. Question number three देखिए फर्स्टली यहां पर एडवर्ब है, पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है, कामा लगा है। You should think over the meaning of the words of the word सही है एंड देन यूज देम। इसमें किसी प्रकार की कोई एरर नहीं दिख रही है। जब कोई एरर नहीं दिख रही है क्वेश्चन क्या है, नो एरर है। ऐसा ना करना कि हर पार्ट में कोई एरर हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। स्टार बना लेना, नो एरर वाले क्वेश्चंस खोजने में आपको समय लगेगा, लेकिन नहीं, आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप नो एरर पकड़ पाएंगे। आइए क्वेश्चन नंबर 24 बढ़ते हैं, जिसे आप लोगों को गलत नहीं करना किसी भी सूरत में। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। अब अगर अच्छा है तो इसमें क्या अच्छा है बताइए। यहां पर लिखा होगा द एसिएशन वाज कन्विक्टेड, कन्विक्टेड लिखा है, कन्विक्टेड एंड देखिए ऑर्डर्ड, देखिए इसके एंड लिखा है, इसके पहले ईडी, इसके बाद में ईडी, इसका मतलब दोनों वर्ब जो भी जुड़ी हैं थर्ड फॉर्म में जुड़ी हैं। वर्ब एक है, दोनों को ले रहा है, कन्विक्टेड और ऑर्डर, क्योंकि देने वाला एक ही था। टू बी हैंग, अब हमने देखिए बताया था कि टू प्लस बी और उसके बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। ध्यान रखना टू बी के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, इसका मतलब होता है हैंग और हैंग, हैंग हंग, हैंग हंग हंग, ये भी थर्ड फॉर्म है। इसका मतलब होता है जब किसी को फांसी दी जाती है तब उसके लिए हमें हैंग नहीं हैंग्ड का प्रयोग किया जाता है। किसका प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग करेंगे, हैंग्ड का प्रयोग करें। हैंग्ड का मतलब होता है इसकी थर्ड फॉर्म होती है फांसी देना, इसकी थर्ड फॉर्म होती है फांसी देना। ये मतलब है कि हंग हेंग हेंग होती है, हेंग की हेंग का मतलब होता है एक टांगना, कपड़े टांगना होता है, एक का मतलब होता है फांसी देना। हेंग की सेकेंड फॉर्म होती है हंग हंग जो होती है कपड़े टांगने की, लेकिन यहाँ पर लॉयर हैंडल आ एफिशिएंटली केस को था, यहाँ पर फांसी देने की बात हो रही है, इसका मतलब हंग नहीं, क्या हो जाएगा, हैंग्ड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर लास्ट है, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। आशा करते हैं क्वेश्चन आप लोग इसे सॉल्व करेंगे। बताने की कोशिश करें क्वेश्चन कैसा है, क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टेड है। बताइए क्या है, ये जीरेंट का क्वेश्चन है, जीरेंट का क्वेश्चन है या पार्टिसिपल का क्वेश्चन है? आशा करते हैं कि बताएंगे ये पार्टिसिपल का क्वेश्चन है। अगर पार्टिसिपल का क्वेश्चन है तो हमें बताने की कोशिश करें क्वेश्चन सही है या गलत है। देखिए यहां पर लिखा है कि बीइंग अनेबल कोप विद, देखिए इस वाले ईडीएम में दिया जाता है कि कोप अप विद, अप नहीं आता इसके बाद में कोप अप विद नहीं होता। बोलने में आपको लगेगा कोप अप विद, नहीं, कोप विद का मतलब होता है बर्दाश्त करना, टॉलरेट करना, किसी चीज को बर्दाश्त करना। The syllabus he discontinued the course. अब बात करते हैं यहां पर, देखिए अगर यहां पर ये विंग लिखी है, इसके लिए अगर एक सब्जेक्ट चाहिए, या तो ये दोनों का सब्जेक्ट पार्टिसिपल में कॉमन बनेगा तो सेंटेंस नो एरर बन जाएगा। अगर ये दोनों का कॉमन नहीं बनेगा तो यहां पर हमें एक सब्जेक्ट की जरूरत पड़ेगी, तो ये पार्ट में एरर बन जाएगी। बताइए क्या हो जाएगा यहां पर, आशा करते हैं बताने की कोशिश, कोशिश करें बताने की। बीइंग अनेबल, कौन नहीं सिलेबस कंप्लीट कर पा रहा है, कौन डिसकंटिन्यू रहा है, इसका मतलब ना सिलेबस ही कंटिन्यू कर रहा, ही डिसकंटिन्यू रह रहा है, ही अनेबल रहता है सिलेबस के लिए, हर एक चीज के लिए। इसका मतलब दोनों के लिए यहाँ पर सब्जेक्ट ही है, तो ही अगर है तो दोनों की अगर सेम चीज हमें लिखने की आवश्यकता नहीं है, इसीलिए क्वेश्चन है नो एरर। आप लोग आज हमने क्वेश्चन, अ, 25 डिस्कस की हैं, बताएंगे, फीडबैक देंगे कैसा लगा है। कल STENO का आप लोगों का प्रैक्टिस सेट लेके आएंगे। अगर आप लोगों को लेक्चर बहुत अच्छा लगा है, लेक्चर को लाइक करना, शेयर करना और Subscribe करना चैनल को बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching. आशा करते हैं ये लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा, इसके लिए हमें बहुत अच्छी फीडबैक दें और इस पर हम मेहनत करेंगे, इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन डालेंगे, फिल इन द ब्लैंक्स के कंबाइन आठ आठ दस दस क्वेश्चन करके 25 से 30 क्वेश्चन डेली कराने की कोशिश करेंगे। मिलेंगे रात को 8 बजे आपके अपने चैनल ASEC ENGLISH पर। आप लोगों को किसी प्रकार की क्वेरीज लेंगे तो आप हमें कॉल और व्हाट्सअप कर सकते हैं। इस नंबर पर हमें आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं। अभी तक व्हाट्सअप कर सकते हैं नहीं, अब आप हमें इसी नंबर पर कॉल और व्हाट्सअप दोनों कर सकते हैं, दोनों नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप सिर्फ अभी हमें इसी नंबर पर कर सकते हैं। इतना सब आज पढ़ाने के बाद देखिए आप लोगों को कितने क्वेश्चंस अच्छे लगे हैं, कैसे लगे हैं। आशा करते हैं सारी चीज़ें आप लोगों को नहीं लगेंगी, क्योंकि सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से हमने बारीकी तरीके से समझाई हैं। आज का लेक्चर यहीं पर ओवर करते हैं, मिलते हैं हर रोज इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जी सा लेते रहिए। Thank you so much, good night to all.